जय हिंद दोस्तों, बिहार पुलिस सिपाही की परीक्षा के लिए आज के इस वीडियो में khan sir के इस बुक से टोटल 100 सिलेक्टेड क्वेश्चंस को कवर करेंगे, जिसमें साथियों GK GS, maths, English, Hindi व्याकरण सभी विषयों के क्वेश्चन हैं। और साथियों आज आपका ये क्लास नंबर 17 चलेगा। इससे पहले हम लोगों ने टोटल 16 क्लास को कवर किया है और साथियों इसके लिए एक अलग से प्लेलिस्ट भी बना दिया गया है। अगर आप लोगों ने उन सभी वीडियो को नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाकर आप लोग उन सभी वीडियो को देख सकते हैं। प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देता हूं। तो चलिए साथियों इसी के साथ आज के इस प्रैक्टिस सेट को स्टार्ट करते हैं। तो आप लोग पूरा वीडियो को ध्यानपूर्वक देखिएगा। और साथियों आज के 100 क्वेश्चन में आपको कम से कम 70 क्वेश्चन के सही सही आंसर करने हैं। तो पहला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से देश के बीच तेजी से एकीकरण के रूप में जाना जाता है वैश्वीकरण, उदारीकरण, आधुनिकीकरण या फिर डी निजीकरण। बिल्कुल टॉप लेवल का क्वेश्चन है। चलिए आप सभी आंसर बताइए। तो साथियों निम्नलिखित में से क्या देश के बीच तेजी से एकीकरण के रूप में जाना जाता है? तो याद रखिएगा ये है वैश्वीकरण। यहाँ पर पहला ऑप्शन आपका सही जवाब है वैश्वीकरण। दूसरा क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किस वर्ष बंगाल का विभाजन रद्द कर दिया गया था? अब देखिए यहाँ से हम आपको 3 से 4 और भी एक्स्ट्रा प्रश्नों को बताएंगे, आपको ध्यानपूर्वक सुनना है। तो सबसे पहले देखिए बंगाल का विभाजन हुआ था कब, तो आपको डेट याद रखना है 20 जुलाई। यहाँ पे लिख देते हैं 20 जुलाई 1905 को। और ये प्रभावी कब हुआ था, यानी बंगाल विभाजन लागू कब हुआ था, तो ये डेट भी पूछा जाता है 16 अक्टूबर। कब हुआ था? 16 अक्टूबर 1905 को। अब किसके समय में हुआ था, तो ये भी आपको ध्यान रखना है, कर्जन के समय में हुआ था। अब यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है बंगाल का विभाजन रद्द कब हुआ था, तो याद रखिएगा 1911 में। किसके समय में? तो हार्डिंग द्वितीय के समय में। अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया है, यह किसने सर्वप्रथम प्रतिपादित किया कि सूर्य हमारे सौर मंडल का केंद्र है और पृथ्वी उसकी परिक्रमा करती है? बहुत ही शानदार लेवल का क्वेश्चन दिया गया है इस प्रैक्टिस सेट में, इसलिए साथियों आप लोग एक भी प्रैक्टिस सेट को मिस ना करें। डेली क्लास को अटेंड कीजिए। क्लास का टाइमिंग है डेली रात 8 बजे से। तो यहाँ पर इसका सही आंसर हो जाएगा कॉपरनिकस। याद रखिएगा क्या हो जाएगा, कॉपरनिकस। अब देखिए यहाँ पे सूर्य की बात करें तो क्वेश्चन पूछा जाता है सूर्य में मुख्य रूप से कौन-कौन सी गैसें पाई जाती है, तो मुख्य रूप से दो गैसें हैं। कौन-कौन सा है? हाइड्रोजन, इसका प्रतिशत पूछा जाता है हाइड्रोजन लगभग इकहत्तर प्रतिशत के आसपास है सूर्य में, और दूसरा गैस है हीलियम, ये है छब्बीस दशमलव पाँच प्रतिशत के आसपास। और हमारा सूर्य जो है नाभिकीय संलयन के सिद्धांत पर काम करता है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में किस सिद्धांत पर जेट इंजन कार्य करता है? और देखिए पीडीएफ की बात करें तो इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा। टेलीग्राम का लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप लोग जाकर ज्वाइन कर लीजिए, बिल्कुल फ्री में पीडीएफ मिल जाएगा। तो साथियों जेट इंजन जो है संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर काम करता है। आगे देखिए, उत्प्रेरक एक ऐसा पदार्थ है जो रासायनिक अभिक्रिया के वेग को क्या करता है? तो देखिए उत्प्रेरक एक ऐसा पदार्थ होता है जो रासायनिक अभिक्रिया के वेग को परिवर्तित कर देता है। परिवर्तित का मतलब है बढ़ा सकता है और घटा भी सकता है, तो आंसर हो जाएगा परिवर्तित करता है। आगे देखिए, निम्नलिखित में से किस पर ध्वनि की पिच निर्भर करता है? बहुत ही शानदार लेवल का क्वेश्चन है, आंसर बताइए। तो देखिए इस क्वेश्चन को हमने पहले भी आपको बताया था, ध्वनि का पिच जो है ये आवृत्ति पर निर्भर करता है। किस पर? आवृत्ति पर। अगला क्वेश्चन देखिए, किसी कमरे के एक कोने में इत्र की खुली शीशी रख देने पर उसकी खुशबू कमरे के सभी भागों में फैल जाता है, इसका कारण क्या है? तो सिंपली याद रखना, इसका कारण है विसरण। प्रकाश संश्लेषण क्रिया के लिए क्या आवश्यक है, यानी कि फोटोसिंथेसिस के लिए क्या-क्या आवश्यक है आपको बताना है। बिल्कुल बच्चों वाला क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को हम स्किप कर रहे हैं, इसका आंसर आप सभी को कमेंट करके बताना है इन तीनों में से क्या-क्या आवश्यक है। अगला क्वेश्चन देखिए, ऐसे तत्व जिनमें धातु तथा अधातु के गुण पाए जाते हैं क्या है? सिंपल सा क्वेश्चन है, उपधातु कहलाता है, जिसमें धातु और अधातु दोनों का गुण होता है वो होता है उपधातु। आगे देखिए, माइका किस काम के उपयोग में लाई जाती है? बिल्कुल एग्जाम में छपने वाला क्वेश्चन है, आंसर बताइए। तो देखिए साथियों, माइका जो है ये विद्युत उद्योग में काम में लाया जाता है। सही जवाब है बी ऑप्शन। आगे देखिए, वर्षा के बाद इंद्रधनुष के निर्माण का कारण क्या है? अब यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन के अकॉर्डिंग चलना है। आंसर देखिए या तो बी होगा या तो सी होगा। तो कौन कौन सा होगा? देखिए प्रकाश का अपवर्तन, पूर्ण आंतरिक परावर्तन तथा विक्षेपण, इन सभी के कारण इंद्रधनुष का निर्माण होता है। यहाँ पर सी ऑप्शन आपका सही जवाब है, ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपको चलना है। ग्रीन पार्क स्टेडियम निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है?
ये क्रिकेट स्टेडियम है, ग्रीन पार्क स्टेडियम, और ये कहाँ पर स्थित है? तो याद रखिएगा इसका सही जवाब है ये कानपुर में स्थित है। एक पूछा जाता है वानखेड़े स्टेडियम ये कहाँ पर है? तो याद रखिएगा ये मुंबई में है वानखेड़े स्टेडियम। नीदरलैंड का राष्ट्रीय चिन्ह क्या है? बिल्कुल आपको सोच समझकर आंसर करना है और ध्यान रखना है आज के 100 क्वेश्चन में आपको कम से कम 70 प्लस स्कोर करना है। तो नीदरलैंड का राष्ट्रीय चिन्ह जो है याद रखिएगा क्या है? तो शेर है। क्या है? शेर है। ईगल की बात करें ये स्पेन देश का राष्ट्रीय चिन्ह है। लिली फ्रांस का है। गुलाब का फूल इंग्लैंड का है। निम्नलिखित नदियों में से अरब सागर में मिलने वाली नदी कौन सी है? चलिए फटाफट से आंसर बताइए आप सभी। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? अरब सागर में मिलने वाली नदी कौन सी है? तो देखिए नर्मदा हो गया, ताप्ती हो गया, ये पश्चिम की ओर बहने वाली नदी है। जैसे ये भारत का मैप है तो अरब सागर यहाँ पर है, तो इधर ये नदी गिरती है नर्मदा, ताप्ती, और ये डेल्टा का निर्माण नहीं करती है, ये एस्चुरी का निर्माण करती है। तो याद रखिएगा नर्मदा। नर्मदा नदी कहाँ से निकलती है ये भी पूछा जाता है, तो अमरकंटक की पहाड़ियों से। निम्नलिखित में किस राज्य में नाथुला दर्रा स्थित है? तो प्यारे साथियों नाथुला दर्रा की बात करें ये सिक्किम में है। निम्नलिखित में से कौन पौधे के वृद्धि को नियंत्रित करने वाला हार्मोन है? ये क्वेश्चन बिहार पुलिस में पूछा हुआ क्वेश्चन है, स्टार मार्क कर लीजिए। तो पौधों के वृद्धि को नियंत्रित करने वाला हार्मोन कौन सा है? तो याद रखिएगा यह है ऑक्सिन हार्मोन। और ऑक्सिन हार्मोन की खोज भी पूछा गया था, किसने किया है? तो चार्ल्स डार्विन ने। सोरा जो बारूद बनाने के काम में आता है, इसका रासायनिक नाम क्या है? तो देखिए सोरा का रासायनिक नाम होता है पोटेशियम नाइट्रेट। द्रव की छोटी बूंद गोलाकार होती है क्योंकि, तो इसका रीजन क्या है? इसका कारण है पृष्ठ तनाव। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है। चलिए आंसर बताइए किसके द्वारा ये नारा दिया गया? तो देखिए ये दिया गया है राम प्रसाद बिस्मिल के द्वारा। कृत्रिम उर्वरक में समान रूप से नाइट्रोजन, फास्फोरस और तीसरा तत्व कौन सा होता है? देखिए इसके लिए हमने एक ट्रिक बताया था एनपीके। क्या बताया था? एनपीके आपको ध्यान रखना है। एन से नाइट्रोजन हो गया, पी से फास्फोरस हो गया, के से क्या हो जाएगा? पोटेशियम, जो कि सी ऑप्शन दिया गया है। के मतलब होता है पोटेशियम का सिंबल है, यह नाइट्रोजन का सिंबल है और यह फास्फोरस का सिंबल है पी।
हवाई जहाज के ब्लैक बॉक्स का क्या रंग है? अब देखिए नाम में भले ही ब्लैक है लेकिन ये ब्लैक होता नहीं है, सिर्फ नाम है ब्लैक बॉक्स। इसका रंग होता है किस प्रकार का? तो नारंगी। आगे देखिए निम्नलिखित में मैलेकाइट किसका अयस्क है? सिंपल सा क्वेश्चन है, मैलेकाइट कॉपर का अयस्क है। निम्नलिखित में किस विटामिन को हार्मोन विटामिन के नाम से जाना जाता है? साथियों हार्मोन विटामिन के नाम से विटामिन डी को जाना जाता है। इसका रासायनिक नाम कैल्सीफेरॉल है। जब हम बकरी या भेड़ का मांस खाते हैं तब हम क्या है? याद रखिएगा द्वितीयक उपभोक्ता। निम्नलिखित में से तत्वों के वर्गीकरण से संबंधित अष्टक नियम किसने दिया था? बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन है, अष्टक नियम दिया था न्यूलैंड्स ने। चलिए यहाँ पर मिलान करना है। तो देखिए आर्सेनिक चौहत्तर की बात करें तो ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा ट्यूमर से संबंधित है। कोबाल्ट सिक्सटी इसका इस्तेमाल कहाँ पर होता है? तो इसका इस्तेमाल होता है कैंसर उपचार में। आयोडीन 131 का इस्तेमाल होता है थायराइड ग्रंथि की सक्रियता में, और सोडियम 24 का इस्तेमाल होता है रक्त व्यतिक्रम में। तो ए का तीन, बी का चार, सी का एक, डी का दो। देखिए ए ऑप्शन में दिया गया है। चलिए पूर्वी घाट की सबसे ऊंची चोटी आपको बताना है, स्टार मार्क कर लीजिए, बार बार पूछा जाता है। तो पूर्वी घाट की सबसे ऊंची चोटी है कौन सी? तो याद रखिएगा महेंद्रगिरी। यहाँ पर बी ऑप्शन आपका सही जवाब है। अनाईमुड़ी ये किसकी ऊंची चोटी है? अन्नामलाई की। निम्नलिखित में से कौन सी नदी गंगा से कटिहार में आकर मिलती है? तो इसका सही जवाब है कोसी नदी। कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है। बंगाल का शोक पूछे दामोदर को कहा जाता है। झूम की खेती किस प्रकार की मिट्टी में की जाती है? तो साथियों झूम की खेती जो है याद रखिएगा पर्वतीय मिट्टी में किया जाता है। पेट में भोजन को पचाने के लिए निम्नांकित में किसकी खास आवश्यकता होती है? तो याद रखिएगा एंजाइम की आवश्यकता होती है। नेफ्रोलॉजी में निम्न में से किसका अध्ययन किया जाता है?
सिंपल सा क्वेश्चन है, वृक्क का अध्ययन होता है। निम्नलिखित में से कौन सा वेग पृथ्वी के पलायन वेग होता है? तो पहले भी हमने आपको बताया था ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर प्रति सेकंड ये क्या है, पृथ्वी का पलायन वेग है। यानी अगर हम एक सेकंड में ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर की स्पीड से किसी भी चीज़ को ऊपर फेंकेंगे तो वो दोबारा वापस नीचे नहीं आएगा, वो अंतरिक्ष में चला जाएगा। चिमटा निम्नांकित में किस श्रेणी का उत्तोलक का उदाहरण है? तो यह है तृतीयक श्रेणी का। हृदय रोगियों को अधिक मात्रा में नहीं लेना चाहिए। तो साथियों हृदय रोगियों को अधिक मात्रा में वसा नहीं लेना चाहिए। पानी से भरी डांट लगी बोतल जमने पर टूट जाएगी, क्यों? इसका रीजन है जमने पर जल का आयतन बढ़ जाता है। सूर्य ग्रहण कब लगता है? सिंपल सा क्वेश्चन है, अमावस्या के दिन। निम्नलिखित में से किन दो शहरों को भोरघाट दर्रा जोड़ता है? तो भोरघाट दर्रा की बात करें, याद रखिएगा मुंबई से पुणे को जोड़ता है। निम्न में से किसका प्रयोग शुष्क सेल में कैथोड के रूप में होता है? तो जस्ता का प्रयोग होता है कैथोड के रूप में। लोहे में जंग लगना कौन सी अभिक्रिया है? चलिए आंसर बताइए फटाफट से, लोहे में जंग लगना कौन सी अभिक्रिया है? तो ये रासायनिक अभिक्रिया है। चलिए भारत की भौगोलिक अवस्थिति क्या है, यानी भारत जो है ये हमारा क्या है, अर्थ है, कहाँ पर भारत है? तो देखिए भारत जो है हमारा कहाँ पर है, तो कुछ इस जगह पर भारत है। तो देखिए ये जो बीचों बीच लाइन दी है इसको बोलते हैं भूमध्य रेखा। तो भूमध्य रेखा के ऊपर आपका ये हो गया उत्तरी गोलार्ध, नीचे हो गया दक्षिणी गोलार्ध। तो भारत जो है कहाँ पर है, तो सबसे पहले देख सकते हैं भारत है उत्तरी गोलार्ध में, और उत्तरी गोलार्ध में कहाँ पर है, तो इस साइड में। ये साइड क्या है, तो ये पूर्वी साइड है और ये है पश्चिमी। तो भारत जो है उत्तर पूर्वी गोलार्ध में है, ऊपर हो गया उत्तर और ये साइड हो गया आपका पूर्वी। भारत निम्नलिखित में से किस देश के साथ अपनी स्थलीय सीमा साझा नहीं करता है? ध्यान दीजिए जलीय सीमा नहीं पूछा गया, स्थलीय सीमा। तो बांग्लादेश के साथ करता है, अफगानिस्तान के साथ भी करता है, म्यांमार के साथ भी करता है। लेकिन श्रीलंका देख सकते हैं भारत के सबसे यहाँ पे नीचे में है और इसके बीच में कोई भी स्थल नहीं है, जल है, तो श्रीलंका आंसर हो जाएगा। सलाल परियोजना किस नदी पर है?
सिंपल सा क्वेश्चन है, चिनाब नदी पर है। पुष्कर झील बताना है कहाँ पर है? तो पुष्कर झील कहाँ पर है? याद रखिएगा राजस्थान में है। आगे देखिए, कौन बाईसाइकिल टायर के आविष्कारक है? सही जवाब है जॉन डनलप बाईसाइकिल टायर के आविष्कारक है। नेहरू कप किससे संबंधित है? तो बास्केटबॉल से संबंधित है नेहरू कप। पूर्व का पेरिस किस शहर का उपनाम है? इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और देखिए साथियों, जिन्होंने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है, प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है आप सभी सेशन को साथ में लाइक करते चलिए। तो पूर्व का पेरिस पूछा गया है किस शहर का उपनाम है, तो याद रखिएगा जयपुर का। जयपुर को पिंक सिटी भी कहा जाता है। राजाजी बाग अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो उत्तराखंड में है, याद रखिएगा। गोल क्रांति किससे संबंधित है? तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, गोल क्रांति किससे संबंधित है? तो याद रखिएगा आलू उत्पादन से संबंधित है। आप लोग कमेंट करके बताइए टमाटर उत्पादन से कौन सी क्रांति संबंधित है। ऑक्सीकरण एक ऐसी अभिक्रिया है जिसमें इलेक्ट्रॉन का त्याग होता है, बिल्कुल सही है। ऑक्सीजन का संयोग होता है, ये भी सही है। विद्युत धनात्मक समूह के अनुपात में वृद्धि होता है, ये भी सही है, यानी कि उपरोक्त सभी सही है। चलिए पचास नंबर पढ़िए और आंसर बताइए। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा, क्या पूछा गया है? एक व्यक्ति तीव्र प्रकाश क्षेत्र में एक अंधेरे कमरे में प्रवेश करता है, तीव्र प्रकाश से अंधेरे कमरे में, तो उसे उसे कुछ समय तक कुछ भी दिखाई नहीं देता है, बिल्कुल सही है, लेकिन बाद में धीरे धीरे उसे दिखाई देने लगती है। इसका क्या कारण है? ऐसा अनुभव आप लोगों ने भी किया होगा, जब आप लोग प्रकाश से यानी उजाला से अचानक अंधेरे कमरे में प्रवेश करते हैं तो कुछ समय तक दिखाई नहीं पड़ता है, लेकिन बाद में धीरे धीरे चीज़ें दिखाई पड़ती है। तो इसका रीज़न क्या है? तो आँखों का अंधेरे के प्रति कुछ समय में अनुकूलित होना। चलिए इक्यावन के लिए आंसर कीजिए, क्या पूछा गया है? महमूद गजनवी ने अनेक विद्वानों को संरक्षण दिया था, निम्नलिखित में से कौन सा विद्वान को महमूद गजनवी द्वारा संरक्षण नहीं प्राप्त था? तो ये है निजामुद्दीन औलिया। चलिए बावन नंबर में मैथ्स का क्वेश्चन है, इसका आंसर बता देते हैं, आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा। एक ही प्रैक्टिस सेट में सभी चीज़ें सॉल्व नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसका आंसर पाँच प्रतिशत होगा। क्या होगा? पाँच प्रतिशत। सही कर लीजिए, ऑप्शन में नहीं है, पाँच प्रतिशत होगा।
हाल ही में G twenty sorry G twenty आपदा जोखिम न्यूनीकरण कार्यक्रम समूह की बैठक कहाँ पर शुरू हुई है? तो याद रखिएगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, गांधीनगर में शुरू हुई है। चलिए चौवन नंबर में आपको सिनोनिम बताना है, ये जो वर्ड दिया गया है इसका आंसर बता देते हैं, इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। मुहावरे तोते, सॉरी यहाँ मुहावरे पूछा गया है, तोते की तरह आंख फेरना का अर्थ क्या है? इसका आंसर है पुराने संबंध को भुला देना। चलिए छप्पन नंबर भी मैथ्स है, इसका आंसर हो जाएगा उनतीस वर्ष, सॉल्व कर लीजिएगा। चलिए संतावन नंबर में है, हाल ही में कहाँ 800 फुट पर दुनिया के दूसरे सबसे गहरे ब्लू होल का खुलासा किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा मैक्सिको में। चलिए अंठावन नंबर का आंसर बता देते हैं, यहाँ पे आपको बताना है एंटोनिम, इसका एंटोनिम बताना है, तो ए ऑप्शन में दिया गया है। अनिल का पर्यायवाची क्या है? अनिल का होता है पवन, अनल का पूछे तो आग। साठ के लिए आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा दो सौ इकतालीस। इकसठ नंबर का आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पर महाराष्ट्र। क्या पूछा गया है, किस राज्य के आदिवासी बच्चों के लिए भोजन की गुणवत्ता का आकलन करने के लिए एआई मशीन स्थापित किए हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, महाराष्ट्र। ब्लैक इन सैडल, इसका बताना है ईडियम, तो इसका आंसर बता देते हैं, हो जाएगा आपका रिज्यूम ड्यूटी। चलिए इसमें बताना है आजन्म में कौन सा समास है? तो आजन्म का समास विग्रह होता है जन्म भर, और इसमें है अव्ययी भाव समास। चौंसठ के लिए आंसर क्या हो जाएगा? मैथ्स के क्वेश्चन है, इसका आंसर हो जाएगा जीरो दशमलव पाँच दो मीटर। चलिए हाल ही में किस राज्य ने तेरहवीं हॉकी इंडिया सब जूनियर पुरुष राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2023 का खिताब जीता है? तो ये जीता है उत्तर प्रदेश ने। चलिए यहाँ पे करेक्ट स्पेलिंग बताना है इन चारों ऑप्शन में से कौन सा है, तो ये हो जाएगा आपका बी ऑप्शन में दिया गया है, ये सही लिखा गया है, बाकी सभी गलत है। शाश्वत का विलोम क्या है? नश्वर होगा। आगे देखिए मैथ्स के क्वेश्चन है, यहाँ पर इसका आंसर बता देते हैं आठ प्रतिशत होगा। हाल ही में फिल्म फेयर अवार्ड्स 2023 में किसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो ये सम्मानित किया गया है आलिया भट्ट को। चलिए यहाँ पे इनडायरेक्ट बनाना है, डायरेक्ट में दिया गया है Shivesh asked her how do you know that he Valmiki has told it to him, यहाँ पर इसका बनाना है इनडायरेक्ट, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, तो इसका जो आंसर हो जाएगा देखिए शिवेश आस्क्ड हो जाएगा। क्यों? यहाँ पे देखिए क्वेश्चन है, तो क्वेश्चन वाला ये क्या है, नरेशन है, तो Shivesh asked her how she know that Valmiki had told that to him, यहाँ पर बी ऑप्शन सही है। अस्थाई भावों की कुल संख्या क्या है?
सही आंसर है नौ है। चलिए बहत्तर नंबर मैथ्स के क्वेश्चन है, इसका आंसर हो जाएगा आपका, चलिए बहत्तर के लिए आंसर हो जाएगा अठारह, अठारह दिन याद रखिएगा। पार्टियों के सम्मेलन के अट्ठाईसवें सत्र के लिए राष्ट्रपति की सलाहकार समिति में कौन सा व्यक्ति शामिल हुआ है? तो ये हुआ है मुकेश अंबानी। तिब्बत में ब्रह्मपुत्र नदी को निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है? तो सिंपल सा क्वेश्चन है, तिब्बत में ब्रह्मपुत्र नदी को सांगपो के नाम से जाना जाता है। सही कर लीजिए, सांगपो होगा। ऋग्वेद के किस मंडल में वर्ण व्यवस्था की सबसे पहले चर्चा मिलती है? तो ऋग्वेद के दसवें मंडल में। ऋग्वेद में टोटल दस मंडल है। प्राचीन काल में कौशल जनपद की राजधानी कहाँ पर थी? तो याद रखिएगा श्रावस्ती थी। नंद वंश का सॉरी नंद वंश की स्थापना किया गया था। तो नंद वंश के संस्थापक है महापद्म नंद। हाल ही में गोवा पर्यटन सहयोग को मजबूत करने के लिए किस राज्य के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा उत्तराखंड। चलिए अस्सी नंबर मैथ्स के क्वेश्चन है, इसका आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पे देखिए बी ऑप्शन में दिया गया है। चलिए इक्यासी नंबर के लिए आंसर हो जाएगा आपका option B, my bike was repaired by the machine. यहाँ पर बी ऑप्शन इसका सही है। मैं यहाँ पे मैकेनिक दिया गया है, मशीन नहीं है, मैकेनिक। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाल ही में साइकिलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया का अध्यक्ष किसे चुना गया है? पंकज आडवाणी को। शक संवत किस शासक के द्वारा चलाया गया था? कनिष्क के द्वारा चलाया गया था। इसका आंसर हो जाएगा आपका सी ऑप्शन तीन अनुपात दो। हाल ही में नए संसद भवन के उद्घाटन पर कितने रुपये का सिक्का लॉन्च किया गया? इंपॉर्टेंट रहेगा, हमने आपको करंट अफेयर्स में भी बताया था, पचहत्तर रुपये का सिक्का। चलिए, किस अनुच्छेद के तहत उच्च न्यायालय का गठन का प्रावधान मिलता है? तो यह है आर्टिकल 216। अलाउद्दीन खिलजी द्वारा स्थापित वित्त विभाग को कहा जाता था। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो वित्त विभाग को क्या कहा जाता था? यहाँ पर सत्तासी के लिए आंसर हो जाएगा दीवान ए विजारत, और इस विभाग की स्थापना किया था अलाउद्दीन खिलजी ने। पूना समझौता किस वर्ष हुआ था? सही जवाब है 1932 में महात्मा गांधी और अंबेडकर के बीच में हुआ था। चलिए, मुख्य उद्देश्य गरीबी उन्मूलन तथा रोजगार में वृद्धि महत्वपूर्ण था। किस पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य था?
सही जवाब है नवासी के लिए डी ऑप्शन, छठी पंचवर्षीय योजना। चलिए, किस अधिनियम के तहत भारत में संघीय न्यायालय की स्थापना की गई? तो ये है भारत सरकार अधिनियम, सॉरी भारत शासन अधिनियम 1935। भारतीय संविधान की निम्न दी गई अनुसूचियों में से कौन सी अनुसूची में राज्यसभा में स्थानों का आवंटन को विवेचित करती है? यह चौथी अनुसूची। बाबर ने अपनी पुस्तक तुजुक ए बाबरी में किस भारतीय शासक को भारत का सबसे शक्तिशाली शासक माना है? तो ये माना है कृष्णदेव राय को। सती प्रथा पर रोक किस गवर्नर के द्वारा लगाया गया? तो ये है विलियम बेंटिक। कब लगाया गया? अठारह सौ उनतीस में, और इसमें सहयोग दिया था राजा राम मोहन राय ने। भारतीय संविधान में इकहत्तरवें संशोधन द्वारा संविधान की आठवीं अनुसूची में किन तीन भाषा को जोड़ा गया? इसके लिए हमने ट्रिक बताया था नमक, तो न से नेपाली, म से मणिपुरी, क से कोंकणी, तो ये तीन भाषा थे। और आठवीं अनुसूची में वर्तमान में टोटल बाईस भाषा है। रिवर्स रेपो दर से आप क्या समझते हैं? तो यहाँ पर इसका आंसर क्या हो जाएगा? अन्य बैंक के द्वारा रिजर्व बैंक को दिया गया ऋण पर ब्याज दर, ये क्या है? रिवर्स रेपो दर। और रेपो दर पूछे तो रिजर्व बैंक के द्वारा अन्य बैंक को दिया गया ब्याज पर ऋण पर ब्याज, ये हो जाएगा रेपो दर, और रिवर्स रेपो दर बी ऑप्शन में दिया गया है। बिहार दिवस कब मनाई जाती है? याद रखिएगा 22 मार्च को, क्योंकि 22 मार्च 1912 को ही बिहार की स्थापना हुई थी। 22 अप्रैल को विश्व पृथ्वी दिवस मनाया जाता है और देखिए 22 मार्च को ही विश्व जल दिवस भी मनाया जाता है। 9 जनवरी को भारतीय प्रवासी दिवस। भारत का पहला समाचार पत्र, सिंपल सा क्वेश्चन है, इंडी सॉरी इसका आंसर हो जाएगा बंगाल गजट, ए ऑप्शन में दिया गया है बंगाल गजट। निम्नलिखित में से कौन बिहार के पहले हरिजन मुख्यमंत्री थे? सही जवाब है भोला पासवान। ककोलत जलप्रपात बिहार के किस जिला में है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नवादा में है। हाल ही में छिहत्तरवीं विश्व स्वास्थ्य सभा कहाँ शुरुआत हुई है? याद रखिएगा जेनेवा में। तो साथियों आज के लिए इतना ही। अब आप लोग कमेंट करके बता दीजिए आपने आज के सौ में कितने क्वेश्चन सही किए हैं।